हेलो स्टूडेंट, सभी को नमस्कार। एवं सभी का R C I chemistry first online class में आप सभी का स्वागत है। तो अपना चैप्टर चल रहा था लेसन नंबर दो, परमाणु संरचना, और परमाणु संरचना में भी अपना टॉपिक चल रहा था इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाना, यानी आप वो सिद्धांत। और आप वो सिद्धांत में जो जो तीन नियम थे अपने, पावली का अपवर्जन नियम, हुंड का अधिकतम बहुलकता का नियम और एन प्लस एल नियम। तो इन तीन नियमों से मिलकर जो अपना सिद्धांत बना था आप वो सिद्धांत, वो तो तीनों नियम आपने कंप्लीट कर लिए थे। अभी इसी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के संबंध में एक और नियम अपना कार्य करता है, और वो नियम है अपना अर्धपूर्ण और पूर्ण पूरित कक्षों के स्थायित्व का नियम। तो नियम यानी टॉपिक रहेगा अपना छोटा सा, अर्धपूर्ण अर्धपूर्ण व पूर्ण पूरित कक्षकों के स्थायित्व का नियम, अर्धपूरित पूर्ण पूरित कक्षकों के स्थायित्व का नियम। ठीक, तो इससे पहले अपन ने एक नियम पढ़ा था एन प्लस एल नियम। क्या पढ़ा था? एन प्लस एल नियम। उस नियम में अपने किया था कि इलेक्ट्रॉनों को उनकी ऊर्जा के क्रम में भरे जाते हैं। पहले इलेक्ट्रॉन कम ऊर्जा के में, फिर भरा जाता है अधिक ऊर्जा के में। ठीक है, तो उनके ऊर्जा के क्रम का निर्धारण कौन सा नियम किया था अपना? एन प्लस एल नियम। यानी जिस कक्षक के लिए एन प्लस एल का मान कम हो उसकी ऊर्जा कम होगी, और जिसके लिए एन प्लस एल का मान अधिक आ रहा है उसकी ऊर्जा अधिक होती है। ठीक है, तो उसी से संबंध में एक नियम कार्य करता अर्धपूरित और पूर्णपूरित कक्षक। यदि किसी कक्षक को आधा भरने में या पूर्ण भरने में, यानी पूरा भरने में इलेक्ट्रॉन की एक इलेक्ट्रॉन की कमी है तो उसको आधा या पूरा ही भरो, इस चाहे आगे वाला जो कक्षक है उसके लिए एन प्लस एल का मान कम की ही क्यों ना हो, उसमें इलेक्ट्रॉन बाद में भरी। क्योंकि जब अर्धपूरित कक्षक यानी पी थ्री, अर्धपूरित कौन से पी में कितना आते हैं अपने छह, आधा तो कितना होगा P three, P three D five, D में कितना आते हैं डी टेन, तो डी टेन तो क्या होगा पूर्ण पूरित, ये क्या है अर्धपूरित, अर्धपूरित। ये कौन से कक्षक अपने अर्धपूरित, P five P three D five F seven, F seven, ये कैसे अर्ध। और दूसरा अपना कौन है पूर्ण पूरित, पूर्ण पूरित कौन से होंगे? P six, D ten, F चौदह। पूर्ण भर गए। पी में अधिकतम कितने आते? छह, पूरा भर गया। आधे कितने? तीन, अर्धपूरित। डी में अधिकतम कितना है? दस, तो दस भर गए कितना होगा? पूर्ण पूरित, आधा डी फाइव। एफ में अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन आते हैं? चौदह, तो एफ से चौदह ये कौन सा होगा? पूर्ण पूरित, आधे में एफ से। तो जो अर्धपूरित कक्षक और जो पूर्ण पूरित ये कक्षक होते हैं अन्य कक्षकों की स्थिति में, अन्य कक्षकों की स्थिति में अधिक स्थायी होते हैं। अन्य कक्षक जैसे आपने कर दिया D four F six, D four F six, आपने कर दिया एफ डी नाइन एफ तेरह। जो अन्य स्थिति आ रही है अर्धपूरित पूर्ण, यानी इसकी स्थिति को छोड़ करके जो भी स्थिति आ रही है उसकी तुलना में ये जो कक्षक होते हैं कैसे होते हैं? अधिक स्थायी। क्या होते हैं? अधिक स्थायी होते हैं। इसलिए इन्हें कहते हैं अर्धपूरित पूर्णपूरित कक्षों स्थायित्व का नियम। यानी किसी कक्ष को आधा भरने पूर्ण भरने में एक इलेक्ट्रॉन की कमी है तो उसको आधा या पूरा ही भरेंगे, क्योंकि अर्धपूरित कक्षक और पूर्णपूरित कक्षक होते हैं अन्य जो कक्षक है उनकी तुलना में अधिक स्थायी होते हैं, क्योंकि उनकी स्थायीकरण ऊर्जा उनकी स्थायीकरण ऊर्जा अधिक होती है। यानी जो अर्धपूरित कक्षक और पूर्णपूरित कक्षक हैं इनकी जो स्थायीकरण ऊर्जा क्या होती है? अधिक होती है। इनकी स्थायीकरण ऊर्जा अधिक होने की वजह से ये जो कक्षक है वो इन अन्य कक्षों की स्थिति की तुलना में क्या होते हैं? अधिक स्थायी होते हैं। तो कुछ एक एग्जाम्पल देर मैं आपको सोल्व कर रहा हूं, इनको समझा रहा हूं। तो देखिए, यानी इनकी स्थायीकरण ऊर्जा, जिस कक्षक की स्थायीकरण ऊर्जा अधिक होती है उनका स्थायित्व कैसा होगा? ज्यादा। तो जैसे ही अपना एग्जाम्पल दे रहे हैं, क्रोमियम सी आर, क्रोमियम चौबीस, कोई तत्व है क्रोमियम चौबीस, तो इस चौबीस का इलेक्ट्रॉन विन्यास कैसे लिखेंगे? One S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three P six. यानी one S two, one S two S में किसकी ऊर्जा कम है? वन एस की, ठीक है। एन प्लस एल वन का इसमें इसमें अधिकतम कितने? दो। टू इसमें किसकी है? टू एस की भर दी। इसमें थ्री एस और थ्री पी, ठीक है। अब आएगा थ्री डी और फोर एस। यहां तक अपने टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो गए? दो और दो चार, छह दस, दो बारह, छह अट्ठारह इलेक्ट्रॉन भर गए, ठीक है। अब यहां से कितने बच गए अपने शेष? शेष कितने बच गए? छह इलेक्ट्रॉन। अब छह इलेक्ट्रॉन को अपने भरने डी में और एस में, इसमें भरने हैं थ्री डी में और एस में। तो पहले किस कक्षक की ऊर्जा कम होगी? थ्री डी के लिए एन प्लस एल का मान कितना होता अपना? थ्री डी के लिए मैंने निकाला था तीन प्लस दो यानी पांच, और फोर एस के लिए एन कितना है चार और एस कितना है जीरो, योग कितना आ गया चार, यानी थ्री डी की तुलना में फोर एस की ऊर्जा कैसी है, ज्यादा है। तो पहले इलेक्ट्रॉन किसमें आएगा, फोर एस। तो इलेक्ट्रॉन विन्यास कैसा आना चाहिए अपना four s two, four s two. अब बच गए छह में, छह में से कितने बच गए चार। क्रोमियम का इलेक्ट्रॉन विन्यास ये आना चाहिए था one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, three d four, four s two. परंतु ये क्या है, गलत है। ये कैसा अपना गलत, क्यों? क्योंकि यहां पर अपना नियम लागू होता है अर्धपूरित और पूर्णपूरित कक्षों के स्थायित्व का नियम। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा अपना one s two, two s two, two p six, three s two, three p six. अब यहां पर जो थ्री डी है, थ्री डी है उसको आधा भरने में यानी डी फाइव करने में, अर्धपूरित करने में डी फाइव करने में कितनी कमी, एक इलेक्ट्रॉन की कमी है। तो यह डी फोर की तुलना में डी फाइव ज्यादा स्थायी है, डी फोर की तुलना में डी फाइव ज्यादा स्थायी होगा, इसलिए पहले इलेक्ट्रॉन किस में आएगा, इसमें। तो क्या हो जाएगा three d five four s one. ये अपना इलेक्ट्रॉन विन्यास क्या है, सही है। तो ये आता है अपना अर्धपूरित और पूर्णपूरित कक्षों के स्थायित्व के नियम के अनुसार। वास्तव में एन प्लस एल से क्या अर्थ अपना three d four four s two, परंतु अर्धपूरित कक्ष और पूर्णपूरित कक्ष अन्य कक्ष की तुलना में क्या होते हैं, अधिक स्थायी होते हैं। अधिक स्थायी तो फोर न करके डी में चार न भर कितने भरेंगे पांच, और आगे वाले कितना भेजेंगे एक। ये अपना क्या है गलत था, ये क्या है सही। ठीक है, इसी अकॉर्डिंग अपन एक एग्जाम्पल और सोल्व करते हैं, और वो है हिसाब से लिखा जाए कॉपर सी यू गुणतीस नंबर, कॉपर सी यू यानी उनतीस नंबर। तो कॉपर का इलेक्ट्रॉन विन्यास क्या होता है one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, three s two, three p three d और फोर एस ऊर्जा क्रम। तो यहां तक ये कितने हो गए अपने अट्ठारह इलेक्ट्रॉन, यहां तक कितने हो गए अट्ठारह, भरने कितने उनतीस, कितने बच गए ग्यारह, कितने बच गए ग्यारह। अब देखिए three d n plus l से किसकी ऊर्जा कम है, फोर एस की, एस में कितने आते हैं दो, कितने बच गए नौ। तो कॉपर का इलेक्ट्रॉन विन्यास कैसा आना चाहिए था, ये आने चाहिए था three d nine four s two, और ये क्या है गलत, क्या है गलत, क्यों? क्योंकि इसका सही क्या होगा one s two, two s two, two p six, three s two, three p six.
पूर्ण पूरित डी में कितने आते हैं? दस। तो दस कंप्लीट करने के लिए कितनी कमी है? एक की, नौ है। तो नौ की तुलना में थ्री डी नाइन की तुलना, ये थ्री डी टेन है, इसकी तुलना में क्या है? कम स्थायी है। इसको पूर्ण पूरित करो, पूरा भरने में एक की कमी है, तो क्या हो जाएगा? थ्री डी टेन बच गया एक, फिर हो जाएगा एस में फोर एस वन। ये क्या है अपना सही। इस ये था अपना अर्धपूरित और पूर्ण पूरित कक्षों के स्थायित्व का नियम, यानी कि इस कक्ष को आधा भरने में पूरा भरने में एक इलेक्ट्रॉन कमी है तो उसको आधा पूरा ही पूरा ही भरो, चाहे आगे वाले में एक इलेक्ट्रॉन कम है। तो ये तो क्या था अपना एन प्लस एल के, तो ये आना चाहिए, पर ये क्या है अपना गलत, ये कैसा है सही। तो ये तो था अपना अर्धपूरित और पूर्ण पूरित कक्षों के स्थायित्व का नियम, इसके अकॉर्डिंग में अपने को इलेक्ट्रॉन विन्यास भरने, ठीक है। तो धन्यवाद, आज के लिए इतना ही।